अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम PSY512 Gender Issues in Psychology के लेसन नंबर 32 को डिस्कस करेंगे। Gender health and ageing. Ageing के बारे में, aging refers to the biological changes that take place with the passage of time. These changes are inevitable and irreversible. यानी कि बायोलॉजिकल चेंजेस होती हैं वक्त के साथ साथ, इंसान की उम्र बढ़ने के साथ साथ, इसको एजिंग कहते हैं, यानी कि उम्र का बढ़ना। इफ़ेक्ट्स ऑफ एजिंग, एजिंग के इफ़ेक्ट्स क्या क्या होते हैं, हाईलाइटेड पॉइंट्स जो हैं वो आप लोग एमसीक्यूज़ के हवाले से इंपॉर्टेंट हैं, इनको पढ़ लीजिएगा एक दफ़ा। दो इफ़ेक्ट्स का यहाँ पे जिक्र है, फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट और साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट। फिजियोलॉजिकल या बायोलॉजिकल इफ़ेक्ट के अंदर कौन कौन से इफ़ेक्ट शामिल हैं? पहले में कह रहा है कि उम्र बढ़ने से ऑर्गन्स जो होते हैं बॉडी के, इनमें एफिशिएंसी कम हो जाती है, कम नज़र आना, ऊंचा सुनाई देना वगैरह। मसल्स की मूवमेंट स्लो हो जाती है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, इंसान जल्दी बीमार हो जाता है। हार्मोन्स में भी स्लो या कम मिकदार में तब्दीली, हार्मोन स्लो बनते हैं या कम मिकदार में बनते हैं। अल्ज़ाइमर डिसऑर्डर हो गया, पार्किंसन डिजीज़ हो गई, ओल्ड एज में डेवलप होती हैं। बोन्स जो हैं वो बहुत जल्दी फ्रैक्चर होना शुरू हो जाती हैं। उसके अलावा चेंजेस इन अपीयरेंस, चेहरे पर पुख्तगी आ जाती है, झुर्रियाँ आना शुरू हो जाती हैं, बालों का रंग सफ़ेद हो जाता है, दांत निकल जाने जाते हैं जिसकी वजह से मुंह की शेप में भी तब्दीली आ जाती है, हाइट शॉर्ट हो जाती है, बॉडी में झुकाव आ जाता है। साइकोलॉजिकल चेंजेस क्या क्या हैं? नंबर वन है लर्निंग। यंग लोग चीज़ों को जल्दी सीख जाते हैं, इनकी मेमोरी ओल्ड पीपल के मुकाबले में अच्छी होती है। Number two, attention and concentration. बड़े लोग चीज़ों पर फोकस नहीं कर पाते, तवज्जो नहीं दे पाते। नंबर थ्री, मेमोरी। इनकी मेमोरी बहुत वीक हो जाती है, चीज़ों को याद नहीं रख पाते, जल्दी भूल जाते हैं। नंबर फोर, इंटेलिजेंस। ज़हानत में भी कमी आ जाती है। ओल्ड पीपल आईक्यू टेस्ट में अच्छी कारकर्दगी नहीं दिखा पाते। Self esteem, personality and self concept. Old लोगों में सेल्फ इस्टीम कम हो जाती है, काम ना कर पाने की, कामयाब ना होने की कमी इन्हें फील कम होती है। लेकिन बहुत सी रिसर्च से ये भी साबित हुआ है कि एज के बढ़ने के साथ साथ सेल्फ इस्टीम में इजाफा होता है, वो छोटी छोटी बात को बहुत ज़्यादा फील करते हैं। आगे है एम्पथी, एम्प्टीनेस सिंड्रोम। वो सूरत हाल जिसमें बच्चे अपने वालिदैन को छोड़कर चले जाते हैं, बहुत से पेरेंट्स के लिए ये वक्त बहुत मुश्किल होता है। उसके अलावा नेक्स्ट लेसन में इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे इस टॉपिक को। ये थी व्यूअर्स आपकी आज की वीडियो, आज का lesson, lesson 32। I hope I made it clear. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेसन के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।